नमस्कार, मैं मीरा आप सभी का अपने YouTube channel प्रेरणादायक आध्यात्मिक कहानियों में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक बहुत ही प्राचीन कथा सुनाने जा रही हूँ। तो कहानी कुछ इस प्रकार से है। प्राचीन काल में एक नगर में तुलाधर नाम का एक व्यापारी रहता था। उसका व्यापार देश विदेश में फैला हुआ था। उसके भंडार धन धान्य से भरे रहते थे। किसी भी चीज की कोई कमी न थी। उसे जो भी वस्तु पसंद आती वह उसे तुरंत खरीद लेता था। इस तरह से वह बड़ा ही वैभवशाली जीवन व्यतीत कर रहा था। जहां पर तुलाधर रहता था उस नगर के बाहर एक ऊंची पहाड़ी पर एक संत महाराज अपनी कुटिया बनाकर रहते थे। नगरवासी अक्सर उन संत महाराज के पास उनके प्रवचनों को सुनने के लिए जाया करते थे। तो तुलाधर के मित्र भी तुलाधर को कहते थे कि तुम भी संत महाराज के दर्शन के लिए जाया करो, उनके प्रवचनों को सुनो। तुलाधर तो अपने व्यापार कार्यों में व्यस्त रहता था, परंतु वह अपने मित्रों को कहता कि हाँ, एक दिन मैं भी संत महाराज के दर्शन को अवश्य जाऊंगा। तुलाधर के मन में संत महाराज के लिए बड़ा ही सम्मान था। वह वास्तव में उनके दर्शन को जाना भी चाहता था। कई बार रात्रि में सोने से पहले वह निश्चय करता कि मैं जल्द ही संत महाराज के दर्शन को जाऊंगा, परंतु व्यापार की व्यस्तता उसे जाने कहाँ देती। उसका तो सारा ही समय व्यापार कार्यों में ही निकल जाता था। हमारी भी तो यही दशा है। हम सब भी परमात्मा, ध्यान, भक्ति और प्रार्थना की महिमा को जानते हैं, परंतु उसके लिए समय कहाँ निकाल पाते हैं। हम सब भी तुलाधर की तरह अपने जीवन की आपाधापी में, रोजी रोटी में, व्यवसाय में, दुकान में ही व्यस्त रहते हैं। इस तरह से सालों बीत गए, परंतु तुलाधर उन संत महाराज के दर्शन के लिए न जा सका। फिर एक दिन खबर आई कि संत महाराज तो मृत्युशैया पर हैं और अब उनके पास ज्यादा समय नहीं है। आज भी तुलाधर अपने व्यापार कार्यों में उतना ही व्यस्त था, परंतु आज वह भागा, सब कुछ छोड़ छाड़ कर भागा संत महाराज से मिलने के लिए। दो दिन और दो रात की लंबी यात्रा करके वह पहाड़ी की ऊंची चोटी पर संत महाराज की कुटिया में पहुंचा। वहां पर संत महाराज अपनी कुटिया में जमीन पर ही लेटे हुए थे। उसने संत महाराज को प्रणाम किया और उनके चरणों के पास बैठ गया। तुलाधर ने कुटिया में चारों तरफ देखा तो उसने पाया कि संत महाराज के पास तो सामान के नाम पर कुछ भी नहीं था। उनके पास तो ठीक से बिस्तर भी नहीं था, वे तो जमीन पर ही लेटे हुए थे। तो तुलाधर ने संत महाराज से पूछा कि यह आप कैसे रहते हैं? आपके पास तो आवश्यकता भर की वस्तुएं भी नहीं हैं।
इस पर संत महाराज ने कहा कि बेटा तुलाधर, तुम भी तो खाली हाथ ही आए हो। जो वस्त्र तुमने पहने हैं उनके अलावा तुम्हारे पास भी तो कुछ भी नहीं है। इस पर तुलाधर ने कहा कि मैं तो यात्री हूं, मैं यात्रा करके आया हूं। इस बात पर संत महाराज मंद मंद मुस्कुराने लगे और बोले कि बेटा तुलाधर, मैं भी यात्री ही हूं और हम सब यहाँ यात्री ही हैं। यह संसार किसी का भी घर नहीं है, यहाँ सब यात्री ही हैं। आज के लिए बस इतना ही।